रुला देने वाली कहानी। पति पत्नी। चार साल की लंबी लड़ाई के बाद हमारा तलाक हो गया। तलाक के कागज लिए मैं कोर्ट से बाहर आई तो देखा मेरे पति कोर्ट के सामने लगे एक चाय के ठेले के पास अकेले बैठे हुए थे। पता नहीं क्यों मैं भी उनके बगल में जाकर बैठ गई। उन्होंने मेरे बिना पूछे चाय वाले से दो कड़क अदरक वाली चाय बनाने को कहा। वो अच्छे से जानते थे कि मुझे अदरक वाली चाय बेहद पसंद है। थोड़ी देर बाद मैं सरक कर उनके नजदीक जाकर बैठ गई। काफी देर की चुप्पी के बाद मैंने पूछा, आप दवाई तो रोज ले रहे हो ना? उन्होंने कुछ नहीं कहा, बस सर हिला दिया और हमारे बीच फिर वही खामोशी छा गई। थोड़ी देर बाद वह स्वयं बोले कि डॉक्टर ने कहा है कि अब मेरे पास ज्यादा से ज्यादा एक साल बचा है। अगले हफ्ते से मुझे कीमो के लिए बुलाया है। उनके यह शब्द सुनकर मैं कुछ पल के लिए मानो कोमा में चली गई। उन्होंने कहा, कोर्ट ने मुझे तुमको आठ लाख रुपए देने कहा है, अभी तो मेरे पास नहीं है। तुम रोहिणी वाला फ्लैट ले लो और सोने के जेवर भी बिट्टो की शादी में काम आएंगे, तुम ही रख लेना। मैं अपना घर भी तुम्हारे नाम कर दूंगा, मेरे जाने के बाद वह भी तुम्हारा हो जाएगा। मैंने कहा, चुप, अब अगर एक भी शब्द कहा मैं आपको कहीं छोड़कर नहीं जाने वाली। आप समझते क्या हैं, सब आपके ही मन का होगा। और जोर जोर से रोने लगी। मेरे आंसू देखकर मेरे पति भी फूट फूट कर रोने लगे और कहने लगे, मुझे अकेले छोड़कर मत जाओ, मैं अभी मरना नहीं चाहता। पति के आंसू देखकर मैंने उन्हें गले से लगा लिया और मैं कोर्ट से ही सीधे अपने ससुराल आ गई।